जिन्दगी हसाए, तो समझना की अच्छे करमों का फल मिल रहा है, और जब रुलाए, तो समझना की अच्छे करम करने का समय आ गया है। सब कुछ खोकर भी, अगर आप में कुछ करने की हिम्मत बाकी है, तो समझ लीजे, आपने कुछ भी नहीं खोया। घायल तो यहां हर एक परिंदा है, मगर जो फिर से उड़ सके, वही जिन्दा है। वक्त सब कुछ दिखा देता है, लोगों का साथ भी, लोगों की आउकाद भी। कठिन रास्तों से ना घबराएं, क्योंकि कठिन रास्ते अकसर खूपसूरत मंजिलों तक ले जाते हैं। विश्वास करने वाले से ज़्यादा बेवकूफ, विश्वास तोड़ने वाला होता है, क्योंकि वो अपने छोटे से स्वार्थ के लिए एक प्यारे इंसान को खो देता है। अगर मरने के बाद भी जीना चाहो, तो एक काम जरूर करना, पढ़ने लायक कुछ लिख जाना, या लिखने लायक कुछ कर जाना। उस शिक्षा का कोई मतलब नहीं है, जो इंसानियत नहीं सिखाती। गलत को गलत और सही को सही कहने की हिम्मत रखता हूं, तभी आजकल मैं रिष्टे कम रखता हूं। डर सा लगता है अब रिष्टों से, लोग थोड़ा देकर बहुत कुछ ले जाते हैं। सब कुछ होते हुए भी, अगर कोई खुश नहीं है, तो जरूर कहीं कुछ जीवन में खाली पन है। कुछ खाली पन ऐसे होते हैं, जो पैसों से कभी पूरे नहीं हो सकते। समझदारी इसी में हैं, कि कभी भी उस व्यक्ति पर पूरा भरोसा मत कीजिए, जिससे आप एक बार भी दोखा खा चुके हों। भीड हमेशा आसान रास्ते पर ही चलती है, जरूरी नहीं वो सही है, अपने रास्ते खुच चुनियें, क्योंकि आपको आप से बहतर और कोई नहीं जानता। अपने रिष्टों को उपहार दो या मद दो पर अपने रिष्टों को समय जरूर दो क्योंकि ताज महल को सारी दुनिया ने देखा है पर जिस मुम्ताज के लिए वो ताज महल बना वो उसने नहीं देखा मुसीबते ही सिखाती हैं इनसान को जिन्दगी जीने का हुनर काम्याभी का मिलना कोई इत्फाक नहीं होता कभी हार भी जाओ तो फिर से कोशिश करना क्योंकि आप साल या दिन हारे हो लेकिन जिन्दगी नहीं जो मन की तकलीफों को नहीं बता पाता उसे ही सबसे ज़्यादा गुस्सा आता है जो सच में आप से प्यार करेगा वो आपको अपनी जिन्दगी से कभी दूर नहीं जाने देगा चाहे हालात कितने भी मुश्किल क्यों न हो बच्चे को उपहार न दिया जाए तो वो कुछ समय रोएगा लेकिन संसकार न दिये जाए तो वो जीवन भर रोएगा जिन्दगी हमें कम से कम एक बार तो ऐसे इनसान से जरूर मिलाती है जो सिरफ हमारे लिए बना होता है किसी का दिल दुखाने वाली बात कभी न कहें क्योंकि वक्त तो बीट जाता है लेकिन बाते हमेशा याद रहती है जब कोई हाथ और साथ दोनों ही छोड़ दे तब खुदा किसी न किसी को आपका हाथ थामने के लिए जरूर भिज देता है सब कुछ ठीक होने का इंतजार करोगे तो बस इंतजार ही करते रह जाओगे इसलिए खुद उठो हिम्मत करो और सब कुछ ठीक कर दो कितने अजीब रिष्टे हैं यहाँ साथ हो तो ऐसा लगता है जैसे कभी जुदा ही नहीं होंगे और तूटते हैं ऐसे जैसे कभी जान पैचान ही न थी सुंदर्ता सस्ती है चरित्र महंगा है घडी सस्ती है समय महंगा है शरीर सस्ता है लेकिन जिन्दगी महंगी है रिष्टा सस्ता है लेकिन निभाना महंगा है इस दुनिया में दिल के रिष्टों की शायद कोई कदर ही नहीं होती तबी तो लोग जब चाहे जोड देते हैं, जब चाहे तोड देते हैं दर्द तो सरफ वही देते हैं, जिने हम अपना कहते हैं वरना गैर तो धक्का लगने पर भी माफी मांग लिया करते हैं सपने उन्हीं के सच होते हैं, जो बंद आंखों से नहीं, खुली आंखों से सपनों को देखते हैं, और उन्हें पूरा करने के लिए, खुद को दाओं पे लगाने की ताकत रखते हैं, मंजिले उनको ही मिलती हैं, जो बड़े सपने देखते हैं, जिनके सपने ही साधरन हों, उनको बड़ी मनजिले कभी नहीं मिल सकती सपने वो नहीं हैं जो आप नीन में देखते हैं सपने वो हैं जो आपको नीन ही ना आने दे सपनों के शखर तक पहुचने के लिए ताकत चाहिए चाहे वो माउंट एवरिस्ट का हो चाहे वो आपके पेशे का हो हमें जिन्दगी में कभी हार नहीं माननी चाहिए और हमें समस्याओं से खुद को हराने नहीं देना चाहिए इस से पहले कि आपके सपने सचों आप में हिम्मत होनी चाहिए बड़े सपने देखने की जिस दिन आपका सिगनेचर आटोग्राफ में बदल जाए उस दिन मान लेना कि आप काम्याब हो गए मनुश्य के लिए कठनाईयां बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनके बिना कोई भी सफल नहीं हो सकता अच्छा दिखने के लिए नहीं लेकिन अच्छा बनने के लिए जीओ हमें अपनी जिन्दगी से जुड़े एहम फैसले खुद लेने चाहिए ताकि बाद में हमें अफसोस ना हो कि किसी और की वजह से हमें जिन्दगी की खुशिया नहीं मिली मत जीओ उसके लिए जो दुनिया के लिए खुबसूरत हो उसके लिए जीओ जो तुम्हारी दुनिया को खुबसूरत बना दे हम जिन्दगी में सोचते बहुत है लेकिन महसूस बहुत कम करते है अच्छे लोगों का हमारी जिन्दगी में आना हमारी किस्मत होती है और उन्हें संभाल कर रखना हमारा हुनर किसी को प्रेम देना सबसे बड़ा उपहार है और किसी का प्रेम पाना सबसे बड़ा सम्मान है प्यार में लोग इतने मजबूत हो जाते है कि दुनिया से भी लड़ जाते है और कमजोर इतने कि एक इनसान के बिना भी नहीं रह पाते अपने वो नहीं है जो रोने पे आते हैं अपने तो वो होते हैं जो रोने ही नहीं देते अपने भीतर खुशी ढूणना आसान नहीं है और खुशियों को कहीं बाहर ढूणना संभव नहीं है जो सुख में साथ दे वो रिष्टा होता है और जो दुख में साथ दे वो फरिष्टा होता है अच्छे लोग बहुत ही सस्ते होते हैं बस मीठा बोलो और खरीद लो बोलने का हक तो किसी से चीना जा सकता है मगर खामूशी का हक कभी किसी से नहीं चीना जा सकता